अभी विषय
जीतू जी एक सेकंड, जीतू जी
सुनिए सुनिए
अच्छी अच्छी बात है, अच्छी बात है।
एक सेकंड, कमल जी मेरी बात सुनिए,
सुनिए,
इन्होंने कहा
आप दोनों
छियासी हजार
किसान को आत
महोदय महोदय महोदय
करोड़ रुपया, सुनिए
किसान किसान की
एक सेकंड,
बहन,
बात है, किसान की बात,
हाँ आप सुनिए ना, आप
सुनिए,
किसान विषय।
दोनों मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
हाँ
कमल जी, आप कह रहे हैं किसानों को आपने बहुत शानदार यहाँ पर चीजें दी, आपने उनको स्वावलंबी बनाया, आत्मनिर्भर बनाया, तो फिर ऐसा कीजिए ना, यहाँ के किसानों को टूर पर भेजिए, पंजाब पहुंचाइए, उनको बोलिए कि समझाए कि आपकी सरकार तो बड़ा अच्छा काम करती है, तो वो वहां बॉर्डर पर बैठे क्यों हैं, क्यों बैठे हैं बॉर्डर पर किसान?
वो क्यों बैठे बताऊं मैं आपको क्यों बैठे?
हाँ
क्योंकि पूरे देश के अंदर जो खरीदी होती है समर्थन मूल्य पे, वो करती कोऑपरेटिव सोसाइटियां। पंजाब और हरियाणा दो राज्य ऐसे हैं जहां व्यापारी करते हैं, आड़ती है, आड़त प्रथा है, और वो आड़ती हजारों करोड़ रुपए कमाते हैं और वही किसानों को गुमराह कर रहे हैं, क्योंकि अगर ये नया एक्ट लागू हो गया तो आड़त प्रथा बंद हो जाएगी।
तो कमल जी,
सुनिए,
आप फिर मुझे अवसर दें,
आप एमपी के किसानों को
और इसलिए
इसको मैं क्लियर कर दूं जरा।
भेजेंगे उनको समझाने के लिए? किसान किसान की बात समझेगा?
मेरे
आप कह रहे हैं एमपी का किसान बड़ा खुश है आपसे, तो एमपी के किसानों को आप भेजेंगे पंजाब बॉर्डर?
छियासी हजार करोड़ रुपए किसानों के खातों में डाले हमने अभी तक ग्यारह महीने में, इन्होंने बर्बाद कर दिया किसानों,
हम्म
अच्छा कमल भैया, हमने बर्बाद कर दिया और इन्होंने आबाद कर दिया।
इसलिए किसान हमारे साथ है। हम सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास लेके चले, और इसलिए उपचुनाव के अंदर ये हारे क्यों पूछो, साठ साठ तिरसठ तिरसठ
विषय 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 अब आपके आपका मेरा मेरा नंबर आया। आ, चल कोई कोई
हाँ
हजार से
बात नहीं, आप जीत गए उसकी बधाई आपको।
जीतू जी बताइए ना, काम की बात है, काम की बात है, आप हारे क्यों?
अब सवाल ये है, इन्होंने तीन
आप बढ़िया
हारे
हारे, हम
काम कर रहे थे।
क्यों पूछो इनसे,
क्यों हारे उसी का बता रहा हूं।
हाँ
एक मिनट, शांति शांति, सुनो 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 सुनो।
इनको बताओ क्यों हारे, डूबे क्यों?
इन्होंने कहा कि हम किसान को स्वावलंबी बनाएंगे, आत्मनिर्भर बनाएंगे, हम कर्ज माफ नहीं करेंगे।
हम्म
मैंने इनसे पूछा कि 2010 में शिवराज सिंह जी ने कहा था कि हम किसान की आय दुगनी करेंगे 2010 में। मैंने इनसे प्रश्न किया, अभी वो लाया हूं मैं, कि कितना हुआ, अभी डेढ़े पहुंचे, डबल पहुंचे, ट्रिपल पहुंचे, कहां पहुंचे? इन्होंने कहा जानकारी एकत्र की जा रही है, हमें नहीं पता।
मैं बता रहा हूं ना, अभी अभी बता रहा हूं,
इन्होंने फिर कहा, अभी फिर कहा कि जब इन्होंने कहा कि इन्होंने वहां माफ कर दिया जहां पे चुनाव थे, बाकी नहीं किया। शिवराज सिंह जी से मैंने पूछा कि आपने उपचुनाव में कितनी घोषणाएं की, कितनी घोषणाएं की उपचुनाव में? तो उन्होंने कहा कि जानकारी एकत्र, एक मुख्यमंत्री की घोषणा एक बार पूछा, दो बार पूछा, तीन बार पूछा, सदन में पूछा, प्रश्न लिखकर पूछा, मेरी संवैधानिक दायरे में पूछा, इनसे भी पूछा, इनके 80% उत्तर सिर्फ एक जानकारी एकत्र की जा रही है। ये आंकड़ों के हिसाब से नहीं, विधानसभा के पटल पर संवैधानिक दायरे से मैं बात कर रहा हूं। जहां तक प्रश्न है, जहां तक प्रश्न है किसान कानून का, ये कृषि मंत्री है, ये एक एक Madhya Pradesh का और देश का किसान इनको सुनेगा। आज 90% किसानों ने गेहूं की फसल निकाल ली है, बना ली है, इन्होंने आज तक खरीदी चालू नहीं की। सबसे पहले ये काले कानून को लागू करना चाहते थे Madhya Pradesh में। आज भी पानी ओले सब 25 जिलों में गिर रहे हैं, किसान की फसल नुकसान हो रही है, खरीदी समर्थन मूल्य पे आज तक चालू क्यों नहीं हुई?
हाँ।
इसका उत्तर किस कैसे दोगे आप?
वो दे रहा हूं, मैं दे रहा हूं, मैं दे रहा हूं, अभी दे रहा हूं, सुनिए,
और दोषी कौन है इसके लिए?
ये ये आपका उत्तर, और उसके बाद मैं दूसरे मुद्दों पर भी जाना चाहती हूँ, किसान और उसके बाद दूसरे और मुद्दे, आप मुझे जल्दी से जवाब दीजिए।
देखिए देखिए, मैं पहले किसान हूं, बाद में मंत्री हूं। शिवराज सिंह चौहान पहले किसान है, बाद में मुख्यमंत्री, इसलिए हमने किसानों की चिंता की है। क्योंकि अभी इन्होंने खुद ने कहा कि ओले गिर रहे हैं, बारिश हो रही है, अगर अभी खरीदी हम पंद्रह मार्च से करने वाले थे, चना सरसों मसूर, मैं इनसे ही पूछता हूं, किसान खेती गेहूं से पहले आते हैं लेकिन खरीदी बाद में जाती थी दो महीने बाद, और छियासी प्रतिशत किसान छोटा किसान है, सुनिए, बीच, बीच में नहीं बोलना, बीच में मैं दे रहा हूं ना।
अरे भैया अभी क्यों नहीं की, अभी क्यों नहीं की, इसका उत्तर क्या है?
और इसलिए हमने पहले खरीदी करने का निर्णय लिया, 25 कुंटल की सीमा थी वो हटवाई हमने। इनके समय में कमलनाथ जी छिंदवाड़ा में 19 कुंटल खरीदते थे, पूरे प्रदेश में 15 और 13, हम पूरे प्रदेश में 20-20 कुंटल खरीद रहे हैं।
उत्तर क्या मांगा और प्रश्न क्या, उत्तर क्या दे रहे हो? प्रश्न है आपने खरीदी चालू क्यों नहीं की ये बताओ।
अरे सुनो सुनो आ सुनो, 20-20 कुंटल किया, इसलिए नहीं किया अभी खरीदी कि ओले गिर रहे हैं, खुले समय खरीदी गीले होते, देश का नुकसान होता, किसान का नुकसान, बारिश है।
ये ओले गिर रहे हैं, आपको पहले से पता था कल ओले गिरेंगे, अब कल गिरेंगे कि नहीं ये बताओ, परसों गिरेंगे कि नहीं ये बताओ।
इसलिए जैसे ही मौसम साफ हो, मेरी बात सुनिए, अरे अरे अभी खरीदी का, अरे सुनो भाई,
कैसी बात कर रहे हो बेसिर पैर की? आप ये बताओ, किसानों का, किसान का गेहूं निकल गया, शिवराज सिंह जी ने चिल्ला चिल्ला के कहा कि एक भी समर्थन मूल्य जारी रहेगा, जारी था, जारी है, और आज तक चालू नहीं हुआ।
खरीद रहे हैं,
कमल
दोषी कौन?
सुनिए, हमने, अरे भाई पिछली बार हमने, आपकी सरकार थी, आपने 73 लाख मीट्रिक टन खरीदा और
कमल जी
अरे हमारी सरकार थी, वो तो गया समय, अब आपकी सरकार है, आप बताओ।
हमने, सुनो यार जीतू, हम बता रहे हैं, हम बता रहे हैं, हम बता रहे हैं, हमने लॉकडाउन में 15-16 अप्रैल से शुरू किया, आपने 25 से मार्च से किया था।
वो पिछली बातें नहीं, अगली बातें करो। ये क्या बात है, अभी फसल खले में पड़ी है, खेत में पड़ी है, खरीदी कब चालू करोगे ये बताओ।
हमने एक करोड़ बत, बता रहा हूं, हमने एक करोड़ उनतीस लाख मीट्रिक टन से अधिक गेहूं खरीद कर पूरे देश में नंबर 1 स्थान पर आए।
ये कौन सी बात है, अभी चाल, अभी ये फसल अभी चालू है, खेत में
इस बार
सवाल ये पूछे, एक
पड़ी है,
इस
सेकंड जीतू जी, मुझे एक सेकंड, एक सेकंड, हाँ अब जवाब लेने दीजिए
खरीदी कब चालू करोगे? पिछले गीत गा रहे हो।
कर रहे ना, इसलिए नहीं बहन मेरी, 15 मार्च से हमने चना सरसों मसूर की खरीदी की, एक फरवरी से हमने पंजीयन कराया, चूंकि ओले बारिश हो गई इसलिए 3 दिन के लिए बढ़ाया, 22 से शुरू कर रहे हैं और एक एक दाना खरीदेंगे।
भाई, खरीदी क्यों नहीं हो रही है?
मैं बता रहा हूं, सुनिए सुनिए सुनिए, और उसका परिणाम फायदा क्या हुआ, जो सरसों तीन पच्चीस सौ से पैंतीस सौ बिक रही थी, सुनिए जरा किसान भाइयों आप भी सुनो, हमने जो खरीदी शुरू की और 20 कुंटल किया और सीमा हटाई, उसके कारण 4500 से 5600 बिक रही है।
जवाब मिल गया, 22 से शुरू कर रहे हैं। मैं मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ।
ऐसा है रूबिका, असल बात यह है, असल हो गया, हो गया आपका, हो गया, हो गया।
16,000 करोड़ किसान के खातों में ज्यादा जाएंगे जो व्यापारियों को कमवाते थे।
असल, असल बात यह है
ये
कुल मिलाकर किसान अगर आपके साथ होता तो अभी आपकी सरकार चल रही होती।
कि ये मेरा प्रदेश, ये मेरा प्रदेश।
किसान आपके लिए वहां पर, आपके खिलाफ वहां पंजाब की बॉर्डर पर, दिल्ली की बॉर्डर पर बैठा हुआ, ये आप भी जानते हैं। तो दोनों के मामले किसान को लेकर थोड़े हल्के हैं, ये तो आप मान लीजिए, समझ लीजिए।
Madhya Pradesh में कहीं
मैं आगे बढ़ रही हूँ,
रूबिका जी,
आंदोलन नहीं है क्योंकि हम किसानों के साथ हैं।
मैं आगे बढ़ रही हूँ, मैं आगे बढ़ रही हूँ। आप मुझे ये बताइए, एक साल जो शिवराज सिंह चौहान की सरकार, उसे कितने मार्क्स देते हैं 10 में से?
आप ये बताओ रूबिका जी कि जिस प्रदेश में एक लाख, दो लाख पचास हजार करोड़ रुपए का कर्जा है, चालीस हजार रुपया जो बेटा पैदा होता है और जो मृत्यु होती है जिस बुजुर्ग की, उस पर चालीस हजार रुपया इस प्रदेश पे कर्जा है। आप ये बताओ कि इस बार का बजट, एक साल की, एक साल की, एक साल की बात, इस यही तो एक साल में पंद्रह महीने और एक साल की जो बातें हो रही, एक लाख चौसठ हजार करोड़ रुपए की प्राप्तियां, दो लाख इकतालीस हजार करोड़ रुपए वे अस्सी हजार करोड़ रुपए का घाटे का बजट।
15 महीने में कितना कर्जा उतारा? 15 महीने में आपने कितना कर्जा उतारा?
ये पहला Madhya Pradesh का, देश का पहला राज्य है।
मुझे आप बताइए ना, आपने 15 महीने में क्या किया?
आप ये बताओ, माइनस बीस, माइनस सौ नंबर है शिवराज सिंह चौहान के इस बार।
दस में से माइनस सौ।
माइनस बीस और लोकतंत्र की हत्या के और सौ बढ़ाओ।
ठीक है, अब मैं चाहती हूँ डेढ़ साल के बता दें आप अपने, आपने कितना कर्जा कम कर लिया Madhya Pradesh पर, आने वाले नए बच्चे पर।
ऐसा है कि डेढ़ साल में, डेढ़ साल, डेढ़ साल में वही कमलनाथ थे जिनमें रोजगार की दर बढ़ी थी। यही कमलनाथ थे जिसमें जो इन्वेस्टमेंट आता है वो डबल हुआ था।
आपने ऐसा रोजगार बढ़ाया कि आप लोगों का रोजगार छिन गया।
यही कमलनाथ था, कमलनाथ थे डेढ़ साल में जिसमें किसान खुशहाल हुए थे।
आपने ऐसा रोजगार बढ़...
यही कमलनाथ थे जिसमें किसानों की मृत्यु दर घटी थी। एक साल के आंकड़े आप फिर निकाल लो, मैं दावे से कह रहा हूं ये बात कि 16 साल शिवराज के और एक साल कमलनाथ का, अगर उनसे सबसे अच्छा ना हो तो आपका जो सजा दे वो लेने की तैयारी है।
आप उस भाई आप आप ऐसी सर jitu patwari, जीतू पटवारी, हाँ आप मेरी बात सुनिए ना। नहीं नहीं, हम हमें सजा नहीं देनी, सजा तो जनता ने दे दी और इसी वजह से वो वहां पर अभी मंत्री हैं और आप पूर्व मंत्री हैं।
नहीं, वो सजा जन, जनता ने नहीं दी, जनता ने तो हमें प्रोत्साहित किया, जिताया, सरकार बनाई।
आप आप जब अपने नेताओं को नहीं संभाल पा रहे हैं जीतू भाई, जब आप अपने लोगों को नहीं संभाल पा रहे हैं तो जनता को क्या संभालेंगे, मुझे ये बताइए।
बीच में लोकतंत्र के हत्यारे आ गए, सत्ता के लुटेरे आ गए और बैठ गए। मैंने बता दिया, वो हमारे लोगों का ऐसा कभी-कभी होता है, एक पति और पत्नी, हाँ बताता हूं ना आपको कैसे होता है, कैसे होता है।
कभी-कभी होता है। अभी आपने बोला कितने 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 विधायक, कितने सांसद बिक गए।
एक लड़का और लड़की प्रेम विवाह करते हैं, अच्छे से रहते हैं, पूरे जीवन एक दूसरे के साथ जीने की कस्में खाते हैं और झगड़ लेते हैं, और किसी न किसी रूप में उसकी विकृति हम समाज में देखते हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया के आर्थिक हित हो सकते हैं, उनके राजनीतिक हित हो सकते हैं, उनकी इनसिक्योरिटी हो सकती है। उन्होंने क्यों किया ऐसा, जैसे जैसा और, और भी पंद्रह महीने में, ये तो विचार का प्रश्न है। और फिर मेरे मुख्यमंत्री ने कहा, मेरे मुख्यमंत्री ने कहा,
अच्छा, लड़का लड़की का आपने जिक्र किया,
मैं दे रहा हूं
मेरे
लड़का
जवाब दे रहा हूं।
मुख्यमंत्री ने कहा, जिसने पांच साल की बात थी, सारे जीवन की बात है, वहां धोखा देते हैं लोग, ये तो पांच साल की बात है।
लड़की का आपने जिक्र किया। अच्छा ठीक है, लड़का लड़की का चूंकि जिक्र किया है, लव जिहाद कानून यहाँ पर हरी झंडी मिल गई है, ठीक है ना, कोई परेशानी तो नहीं है ना?
तो मैंने तो क-, जिस कानून, कोई कानून दुनिया में जो महिलाओं को आत्मसंबल बनाने की कोशिश भी करे उसका कोई विरोध नहीं करता।
ABP NEWS आपको रखे आगे।